हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल RealFact में। तो दोस्तों आज हम बताने जा रहे हैं krishi input anudan की तरफ से एक बहुत बड़ी सूचना आई है। दोस्तों इसमें जो है सभी का पैसा रोक दिया गया है। दोस्तों पैसा क्यों रोका गया है और कब तक मिलेगा आपका पैसा? यदि आपने फरवरी या फिर मार्च में अप्लाई किया था krishi input anudan के लिए तो आपका पैसा कब तक आएगा? तो इसको जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग अपने डीबीटी के ऑफिशियल साइट पे आ गए हैं। दोस्तों इसके बाद आपको लेकर चलेंगे नोटिस पे कि क्या है नोटिस, कैसे पेमेंट नहीं आएगा। तो हम लोग इसको अप्लाई करने के लिए सीधे ऑनलाइन आवेदक पे जाएंगे, krishi input anudan पे क्लिक कर देंगे। तब दोस्तों हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पे देखिए प्रिय किसान कृषि इनपुट सुबह जो है ये इनपुट का फॉर्म वो सुबह आठ से लेकर दो बजे तक ही भरा जाता है और दोपहर दो बजे से लेकर रात के आठ बजे तक सत्यापन किया जाता है। और दोस्तों यह योजना जो है तेईस जिलों के लिए वैलिड है, जिसमें कि पश्चिमी चंपारण, किशनगंज, मधेपुरा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, समस्तीपुर, भागलपुर, बांका, मुंगेर, लखीसराय, नालंदा, पटना, भोजपुर, बक्सर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, शेखपुरा, जहानाबाद, अरवल के लिए मान्य है। दोस्तों यदि आप लोग इन तेईस जिलों में से बिलोंग करते हैं तभी आप इसका लाभ ले सकते हैं, अदरवाइज आप इसका लाभ नहीं ले सकते हैं। इसके बाद चलते हैं नोटिस की ओर। ये देखिए दोस्तों हमारे सामने नोटिस है, ये आज का दैनिक जागरण का पेपर है। इसमें देखिए राज ब्यूरो पटना लिखा हुआ। बेमौसम बारिश से बड़े पैमाने पर रबी फसलों की बर्बादी की भरपाई मई महीने में कर दी जाएगी। दोस्तों ये जो है आपको मई महीने में मिल जाएगी, जैसा कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं। बेमौसम बारिश से बड़े पैमाने पर रबी फसलों की बर्बादी की भरपाई मई महीने में कर दी जाएगी। किसानों को बारह सौ सत्तर करोड़ रुपये मिलने हैं। दोस्तों इसके लिए बजट जो बना है वो बारह सौ सत्तर रुपये की है, बारह सौ सत्तर करोड़ रुपए की है। अभी सबसे बड़ी समस्या गेहूं कटनी को लेकर है। अभी जो दोस्तों सबसे बड़ी समस्या है वो गेहूं कटने को लेकर है। इसके लिए सभी जिलों में हेल्पलाइन नंबर जारी किया जाएगा। तो दोस्तों जिले में हेल्पलाइन नंबर जारी किया जाएगा क्योंकि दो, दोस्तों सभी कोई कोरोना को लेकर अभी गेहूं काटने नहीं जा रहे हैं। इसके बाद कृषि मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विभागीय सचिव, विशेष सचिव एवं निदेशक समेत अन्य अधिकारियों से किसानों की समस्याओं की जानकारी ली। दोस्तों कृषि मंत्री जो है डॉक्टर प्रेम कुमार वो सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से विभागीय सचिव, विशेष सचिव एवं निर्देशक समेत अन्य अधिकारियों से किसानों की समस्या के बारे में पूछा कि उनको क्या-क्या समस्या हुई है। बेमौसम बारिश से बर्बाद फसलों की भरपाई के लिए आवेदन का सत्यापन कराया जा रहा है। दोस्तों बिना मौसम का जो ओलावृष्टि हो गया था उससे जो जिसको जिसको नुकसान हुआ है उस आवेदन का सत्यापन किया जा रहा है। फरवरी में नष्ट फसलों के लिए 25 अप्रैल तक और मार्च के लिए 5 मई तक सत्यापन करने का निर्देश दिया गया। मतलब कि दोस्तों यदि आप लोगों ने फरवरी में अप्लाई किया होगा तो 25 अप्रैल तक जो है आपका सत्यापन हो जाएगा। यदि आप लोग मार्च में अप्लाई किए होंगे तो 5 मई तक जो है आपका पूरा पूरा सत्यापन हो जाएगा।
इसके बाद मई में ही भुगतान कर दिया जाएगा। तो दोस्तों सबका भुगतान एक साथ ही कर दिया जाएगा मई में, जब मार्च वाले और फरवरी वाले दोनों की जो है यहाँ पे सत्यापन हो जाएगी। गेहूं की फसल में अगलगी की सूचनाएं आ रही है। दोस्तों गेहूं का फसल जो है वो जलने लगा है ज़्यादा धूप के कारण। प्रभावित किसानों को आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से भरपाई की जाएगी। जो जो किसान को इससे लॉस हुआ है उसको आपदा प्रबंधन विभाग के तरफ से पैसा मिलेगा। जिला कृषि पदाधिकारियों को कहा गया है कि गेहूं, मक्का, दलहन, तेलहन, सब्जी एवं फल को राज्य के अंदर बाहर ले जाने की व्यवस्था करें। मतलब कि दोस्तों जिला कृषि का जो पदाधिकारी है उन्होंने कहा है गेहूं, मक्का, दलहन और तेलहन, गेहूं है, मक्का है, दाल है, तेलहन में तेल जैसे सरसों का आ जाता है, सब्जी एवं फल को राज्य के बाहर, इसको जो बोला जा रहा है राज्य के बाहर इसको बेचने का काम किया जाए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल RealFacts को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।